तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका एक न्यू वीडियो में। और आज का टॉपिक है लॉस रिकवरी क्यों नहीं हो पाती। ये तो सभी लोग मैसेज करते हैं, कमेंट करते हैं, मेरे पास भी, अदर लोगों के पास भी करते हैं और बोलते हैं कि लॉस रिकवरी नहीं होती है। लॉस रिकवरी किन व्यक्तियों की होती है, किन व्यक्तियों की नहीं हो पाती है, उनके रीजन सुन लो, उसकी पूरी कॉन्सेप्ट सुन लो, पूरी स्टोरी सुन लो कि जिन व्यक्तियों का लॉस कवर होता है वो क्या करते हैं और जिन व्यक्तियों का लॉस कवर कभी नहीं होता है वो क्या करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन व्यक्तियों के पास टाइम हो तो वीडियो को लास्ट तक देखें, जिस व्यक्ति के पास टाइम ना हो तो वीडियो को बिल्कुल मत देखें। तो चलिए बात करते हैं। जिन व्यक्तियों की लॉस रिकवरी होती है, जैसे कि मैं ही एक एग्जाम्पल आपके सामने खड़ा हूँ जो लॉस रिकवरी करके बैठा हूँ, क्योंकि अगर मेरे पीछे के वीडियो या टेलीग्राम पे आप ज्वाइन हो तो आपको वहाँ पे पता चल जाएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में, नीचे कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, आप ज्वाइन हो सकते हो। वहाँ पर देख सकते हो कि मेरी पहले की लाइफ और आज की लाइफ, पहले के सबसे स्टार्टिंग के इसी यूट्यूब के वीडियो उठा के देख लो, फेस से ही पता चल जाता है कि लॉस रिकवरी किसकी हुई है किसकी नहीं। तो लॉस रिकवरी किन व्यक्तियों की होती है और किन व्यक्तियों की नहीं होती है, जैसे कि मेरी हुई, मेरे जैसे कई लोगों की हुई, और कई ऐसे व्यक्ति भी हैं जो लॉस रिकवरी कर चुके हैं पर शो ऑफ की वजह से वो हाईलाइट नहीं होते हैं। जैसे कि कई व्यक्ति हैं जो करोड़ों कमा चुके हैं, मतलब जिनका लॉस था वो निकाल चुके हैं, उससे अच्छा पैसा कमा चुके हैं, तो वो व्यक्ति हाईलाइट नहीं होना चाहते। वो लोग बोलते हैं कि मेरे आस पड़ोस, गांव या कोई भी व्यक्ति हो तो वो सोचता है कि मेरे किसी को पता ना चले कि मेरे पास इतना पैसा आया या नहीं आया। इस कारणवश वो हाईलाइट नहीं होते हैं, लोगों की नज़रों में नहीं आते, तो उन व्यक्तियों को पता नहीं चलता। पर यह बात मैं एग्री करता हूँ, मानता हूँ कि जिन व्यक्तियों की लॉस रिकवरी होती है वो व्यक्ति बिल्कुल सरल सिंपल होते हैं। ऐसा नहीं कि आज लॉस हुआ तो कल ड्रिंक करके डले हुए हैं, सोच कर रहे हैं, सिगरेट मार रहे हैं, दुनिया भर का कर रहे हैं। वो सरल होते हैं, समझते हैं बात को। अगर लॉस हुआ है तो गलती को भी एक्सेप्ट करते हैं। मैंने लॉस किया था, मैंने अपना गलती एक्सेप्ट किया है, मैंने अपनी पूरी गलतियों को सुधारा था। बुरे दिन मैंने भी देखे थे जो आप देख रहे हो, पर आप लोगों को लगता है कि सब अपने प्रॉफिट के लिए कर रहे हैं, तो बिल्कुल कर रहे हैं। सब व्यक्ति आप वीडियो देख रहे हो अपने प्रॉफिट के लिए कि आपको कुछ नॉलेज मिले, आपको कुछ जानकारी मिले, आपको एक सही ज्ञान मिले और आप लॉस रिकवरी कर पाओ या पैसा कमा पाओ। इसी माध्यम से आप देख रहे हो और मैं वीडियो बना रहा हूं कि आप लोग वीडियो देखो, यूट्यूब से कुछ कमाई मुझे हो जाए तो वो भी ठीक है, घर चलाने के लिए हो जाए तो वो भी काफ़ी है। सब अपने प्रॉफिट के लिए देखते हैं।
जुआ खेल रहे हो आप तो वो भी आप अपने प्रॉफिट के लिए खेल रहे हो, और जिस दिन हार जाते हो तो मुझे या किसी और को दोष लगाने लग जाते हो। तो क्या हमारे, हमें पैसा देने के लिए आप जुआ खेलते हो कि खुद के लिए? सब व्यक्ति अपने खुद के लिए खेलने के लिए आता है और फिर जुए के जंजाल में फंस जाता है और फंसने के बाद रोना गाता है, रंडी रोना करता है कि सर अब तो बर्बाद हो गया, कुछ नहीं बचा। तो भाई ये आपको ही सोचना पड़ता है, ये आपको तय करना पड़ता है। कोई भी जुआ या जुए कंपनी आपके पास नहीं आती है, आप ही उसके पास जाते हो अपने लालच की वजह से। इसमें किसी व्यक्ति को दोष लगाना या किसी के ऊपर उंगली उठाना कतई भी सही नहीं है। और अगर उठाते भी हो तो इस उंगली से कुछ घंटा नहीं उखड़ता, किसी का कुछ नहीं जाता। मैंने अपनी लॉस रिकवरी की, कैसे की? क्योंकि उसके लायक बना। आप अगर लायक नहीं बनते हो, आपको अगर नहीं लगता है कि आपकी लॉस रिकवरी नहीं होगी, तो कतई मैं तो स्पष्ट बोलता हूं, छोड़ दो, मत खेलो जुआ। अगर आपको लगता है कि आपकी लॉस रिकवरी नहीं हो सकती, आप कोई भी लॉस रिकवरी नहीं करता, अगर आपको ऐसा महसूस भी होता है तो आप मत खेलो, क्योंकि ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहो तो अपनी लाइफ को अभी भी अच्छी बना सकते हो। बाहरी दुनिया में इतने बिजनेस काम, सैलरीज, नौकरी, बहुत कुछ काम है जहां पर करके आप अच्छा खासा पैसा कमाकर अपनी ये वाली लॉस रिकवरी भी वहां से भी पूरी कर सकते हो। पर आपको यहीं से लॉस रिकवरी करनी है और माइंड बिल्कुल लगाना नहीं है, दिमाग खर्च बिल्कुल करना नहीं है, सीखना कुछ है नहीं। और लॉस रिकवरी चाहिए तो लॉस रिकवरी ऐसे नहीं होगी। लॉस रिकवरी के लिए अग्नि परीक्षा लग जाती है भाई, पिछवाड़ा घिस जाता है पूरा, माइंड का दही बन जाता है और दही बनकर भी फट जाता है, कीड़े पड़ जाते हैं दिमाग में। इतना प्रेशर होता है जिस व्यक्ति का लॉस होता है। तो वो सब कंडीशन मेरे साथ हुई हैं। प्रूफ्स के तौर पर नीचे टेलीग्राम कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है और इसी यूट्यूब के सबसे स्टार्टिंग के वीडियो देख लो, पता चल जाएगा। ये फेस होता है ना, फेस, आपका फेस या मेरा फेस, इसी को देख के पता चल जाता है कि किसकी लॉस रिकवरी हुई है, को कौन व्यक्ति क्या जानता है। दुनिया भर का दिमाग लगाने से, कोई स्ट्रेटेजी ट्रिक्स लगाने से आपको कुछ भी नहीं होने वाला। और अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ होगा तो आप सबसे बड़े पागल हो फिर, क्योंकि कोई ट्रिक्स स्ट्रेटेजी इसमें काम नहीं आती है। इसमें सिर्फ डिसिप्लिन आता है, कंट्रोल आता है, आपका अनुभव आता है काम। पर गलती दो कर लेते हो, दो गलती ये कर लेते हो, स्टॉप लॉस पे कभी रुकते नहीं हो। स्टॉप लॉस नाम की चीज़ कई ऐसे यूट्यूबर्स होते हैं, नाम मैं किसी का नहीं लूँगा क्योंकि मेरी किसी से पर्सनली कोई भी बात या दुश्मनी मेरी कुछ ऐसी कोई बात नहीं है, तो मैं तो सिर्फ बात का आंसर दे रहा हूँ। अगर स्टॉप लॉस नहीं होगा तो जितना आप, कई लोग बोलते हैं कि स्टॉप लॉस नाम की चीज़ नहीं होती, तो मैं बता दूं, अगर किसी चीज़ में स्टॉप ना लगाओगे तो उसी के होके रह जाओगे। अगर आपके पास 1 लाख रुपए है और अगर आप स्टॉप लॉस लगा के बैठे हो कि 5% या 10% पे लगाते हो और अगर नहीं रुकते हो तो स्टॉप लॉस के साथ साथ पूरा पैसा चला जाएगा। अब स्टॉप लॉस काम आता है कि नहीं आता वो आप डिसाइड कर लेना।
हर चीज़ हो सकती है इस दुनिया में। किसने सोचा था कि लोग चांद पर जाएंगे, मून पर जाएंगे, आज गए हैं ना। करने वाले चाहिए भाई, लॉस रिकवरी करने वाले चाहिए, तब कर पाएंगे। अन्यथा जैसे सीक्वेंस पहले से चला आ रहा है कि 90% लोग हारेंगे, तो अभी भी बोल देता हूं अभी भी हारेंगे, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है, समझ लो कि ये चीज़ होनी ही तय है। क्योंकि जो व्यक्ति 10% की कैटेगरी में आते हैं, लॉस रिकवरी करते हैं, जाके उनका ज्ञान लो, उनका अनुभव लो, उनका लाइफस्टाइल देखो, वो अपनी लाइफ में क्या करते हैं, कैसा उनका रहन सहन है, कैसा उनका सोचने का है। जो व्यक्ति आएगा, कोई भी आएगा, आपको मुंह पे किचड़ पिचड़ बोल देगा और आप उसकी बातों में फंस जाओगे, किसी का कुछ नुकसान नहीं होने वाला। सबकी सुनो, करो अपने मन की, दिमाग लगाओ कि सही बात क्या है, गलत बात क्या है, तब लॉस रिकवरी के जंजाल से निकल पाओगे। वरना जितने अभी गड्ढे में गिरे हुए हो लॉस के, उससे 2 गुना 4 गुना ज़्यादा गड्ढे में गिर जाओगे। इसीलिए मैं आपसे बोलता हूं कि जिस व्यक्ति की लॉस रिकवरी हुई है उस व्यक्ति को फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वही एक आपको राह दिखा सकता है कि वो किस रास्ते पे चला था, वो किस ट्रैक पे चला था, उसी ट्रैक पर आप चलकर अपना लॉस रिकवर कर सकते हो अगर चाहते हो तो, और उसके जैसा बन सकते हो तो, उसके जैसा डिसिप्लिन कंट्रोल कर सकते हो तो, वरना लॉस रिकवरी का ख्याल छोड़ दो। अब बात करता हूं कि किन लोगों का लॉस रिकवर नहीं होता। जिनका लॉस रिकवर होता है उनके अंदर क्या-क्या खूबियां होती हैं वो मैं आपको बता चुका हूं। एक बार में समझ में ना हो तो वीडियो को स्किप करके दोबारा देख सकते हो। अब किन व्यक्तियों की लॉस रिकवरी नहीं होती, जो व्यक्ति दूसरों को जिम्मेदार समझते हैं। इतनी छोटी सी बात बोलता हूं कि आप हर व्यक्ति को समझ में आ जाएगी। क्या आप किसी और के लिए जुआ खेलने के लिए आए थे? तो आप सब अगर रियलिटी में सही जवाब दो तो सिर्फ आप अपने लिए ही जुआ खेलने के लिए आए थे, आप अपने लालच की वजह से जुआ खेलने के लिए आए थे और आज बर्बाद हुए। किसी को दोष लगाने से कोई भी फायदा आपको नहीं मिलने वाला। तो लॉस रिकवरी किन की नहीं होती, जो दूसरों पर इल्जाम लगाते हैं, जो खुद की गलती एक्सेप्ट नहीं करते, जो अपना माइंड नहीं लगाते हैं, जो अपने आप को एक लर्निंग्स मैन नहीं बनाते, जो लर्निंग्स, जो लर्निंग, जो सीखता नहीं है। क्योंकि जिंदगी में कामयाबी उसी को मिलती है जो ऑल टाइम, ऑल टाइम सीखता रहता है। यहाँ पर अभी पचासों बुक्स धरी हुई हैं मेरी, पचासों बुक्स रखी हैं जिनको मैं पढ़ता हूँ, काफ़ी किताबें रखी हैं मेरे पास जिनको मैं पढ़ता हूँ, जिनसे कुछ ना कुछ सीखने को मिले, तब जाके अपने आप को आज इस सांचे में ढाला है कि आपके सामने मेरा लुक्स ही चेंज है। पर लोगों के नज़रिए अलग-अलग होते हैं कि कोई इस तरीके से आपको लुक्स दिखाएगा कि अरे भाई ये ऐसा करके ऐसा कर लिए हैं, भाई सब कुछ पता है आपको, तो किसी के वीडियो मत देखो।
सिंपल सी बात है, क्योंकि जो व्यक्ति अपने आप को जिम्मेदार नहीं समझता, अपनी गलती नहीं मानता, इस दुनिया में कितने लोग हैं जिनका लॉस रिकवर आज तक नहीं हो पाया और जो लॉस रिकवर कर भी नहीं पाएंगे। बताऊं क्यों? क्योंकि वो हर व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ दूसरों को जिम्मेदार मानता है, अपनी गलतियों पर पानी फेरता है, पर्दा डाल देता है कि भाई मेरी गलती नहीं है, मेरे को तो उसने, उसने उकसा दिया, उसने मोटिवेट कर दिया। अरे भाई, किसने आपको आपके घर आके मोटिवेट किया? क्या मैंने किया या किसी और व्यक्ति ने किया या किसी और व्यक्ति ने किया? किसने आपको घर आके मोटिवेट किया? आप ही यूट्यूब पे गए हो कि सर्च कर लो कि लॉस रिकवरी कैसे होती है, ये कैसे होता है, वो कैसे होता है। कोई जिम्मेदार है ही नहीं। कृष्ण भगवान भागवत गीता में यह भी कह गए हैं, साथ में यह भी कह गए हैं कि जुआ सबसे बेकार है। मैं अपनी भाषा में बात कर रहा हूं कि जुआ सबसे बेकार है, श्री कृष्ण भगवान कह गए। पर वो एक बात और भी कह गए, क्या कह गए? और भी आगे की चीजें सोच लो कि वो ये भी कह गए कि जुआ कभी किसी का ना होगा। मैं अपनी भाषा में बात कर रहा हूं कि जुए को सख्त मना करके गए हैं वो। फिर आप क्यों खेलते हो? आप अपना जवाब खुद ढूंढो, किसको इल्जाम लगा रहे हो? अब आपको सब पता है कि जुआ खेलना बेकार है, फिर क्यों खेलते हो? किसने बोला? बस दूसरों को दोष लगाते हैं। जो व्यक्ति दूसरों को दोष लगाते हैं वो व्यक्ति कभी भी कामयाब नहीं होते। अपनी लाइफ में हमेशा ही कचड़े की जिंदगी जीते हैं। और क्यों जीते हैं? क्योंकि उसके वो हकदार हैं, इसलिए जीते हैं। क्योंकि उन, वो अपने आप को लर्निंग्स मैन नहीं बनाते, खुद को इंप्रूव नहीं करते हैं, अपने माइंड को इंक्रीज नहीं करते हैं, कुछ भी अपने अंदर चेंजेस नहीं लाते। वही घिसे पिटा माइंड पुराना, वही दूसरों ने दे दिया, कान में फूंक दिया, किसी ने यहाँ से फूंक दिया, अरे वो ऐसा है वो वैसा है, इसकी बात मत सुनो, इसका ऐसा मत करो। दुनिया का कायदे से बोला जाए तो लोड़ा लहसुन दुनिया का अपने अंदर भर लेते हो और दिमाग का दही बना लेते हो और फिर दूसरों पे उंगली उठाते रहते हो और बोलते हो लॉस रिकवरी तो हो ही नहीं सकती। तो ऐसे बहुत एग्जाम्पल हैं। और अगर लगता है कि नहीं हो सकती तो मत खेलो ना। मैं इस बात को भी मानता हूं, चलो ठीक है, नहीं होती लॉस रिकवरी, नहीं होती तो फिर मत खेलो। फिर क्यों खेल रहे हो? किस, कौन बोल रहा है आपको खेलने को? पहले तो आप ये बोलते हो कि लॉस रिकवरी हो नहीं सकती और जुआ का जुआ खेल रहे हो। अरे पागल कुत्ते ने काट रखा है क्या आपको? जब आपको पता है कि लॉस रिकवरी नहीं हो सकती तो फिर मत खेलो, किसी की बात ही मत सुनो, किसी की वीडियो ही मत देखो। वीडियो भी देख रहे हो, कमेंट भी मार रहे हो और सोच भी उल्टा रहे हो। अरे यार इंसानों की पजामा हो यार। या तो लर्निंग से सीखो। देखो इस दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं जो इंसान ना करना चाहे, बस आदमी इंसान के करने के ऊपर है। कर्म धर्म, कर्म प्रधान है।
वेद पुराण बोलते हैं कर्म प्रधान है। जब आप कर्म करना स्टार्ट कर दोगे, इस दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं जो आपको उस काम में नाकामयाब कर दे। पर जब आपको खुद ही जज्बा ना हो, खुद ही दूसरों की बातों से विचलित हो, दूसरों की बातों से कंफ्यूज हो और अपना, अपने आप को सर्वश्रेष्ठ समझना, ये चीज़ें आपके अंदर हैं, तो आपका तो भगवान भी भला नहीं कर सकता। बाकी दुनिया में तो और सब ठीक है। तो इसलिए लॉस रिकवरी जिन व्यक्तियों की होती है वो लर्निंग्स पर ध्यान देते हैं, जहाँ से भी जो भी जितना भी कुछ भी सीखने को मिले वो सीखने की कोशिश करते हैं। और जिनकी लॉस रिकवरी नहीं होती है उनका रीज़न यही है। आज इतने सालों का एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि जिनकी लॉस रिकवरी नहीं होती है वो व्यक्ति कंफ्यूज होते हैं। वो हजारों लोगों की, एक एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ, हजारों लोगों की बातें अपने माइंड में डाले हुए हैं। किसी ने कुछ बोल दिया तो उस तरफ भागने लग गए, किसी ने कुछ बोल दिया तो उस तरफ भागने लग गए, किसी ने कुछ समझा दिया तो उस तरफ भागने लग गए। अपना माइंड नहीं लगाते हैं, अपना खुद का माइंड लगाओ कि ऐसा कौन सा काम है जो आप नहीं कर सकते, क्या आपके अंदर वो खूबी नहीं जो किसी और व्यक्ति के पास है। आप वो हर काम कर सकते हो जो दूसरा व्यक्ति कर सकता है, पर कर कब सकते हो? जब आप उसके लायक या उसके हकदार बन जाओगे। अभी आप हकदार हो लॉस के ही, आप जो लॉस में पड़े हो ना इसी के हकदार हो, क्योंकि इस चीज को आप इसी में घिसे पिटे रहते हो, दूसरों की बातों से कंफ्यूज हो। लॉस रिकवरी से देखो माइंड डिस्टर्ब होता है, डिप्रेशन में माइंड जाता है, मैं मानता हूं, क्योंकि ये चीज मैंने भी एनालाइज करी है, मैंने भी, मेरे साथ ये घटनाएं घटित हो चुकी हैं, ये बात मैं मानता हूं। पर इन्हीं मुसीबत से बाहर निकलना है तो मेहनत लगेगी, नॉलेज लगेगा। डिप्रेशन से तो बाहर नहीं आ पा रहे हो, लॉस रिकवरी क्या खाक करोगे? देखो मुसीबत होती है, लॉस रिकवरी है, पैसा है, झंझट है, लोगों एमआई है, कर्जा है, दुनिया का फलाना ढिमकाना, इज्जत खराब, सब कुछ डिस्टर्ब होता है लॉस रिकवरी, लॉस में होता है। पर इसी से तो बाहर निकलना है। जब इसी में रो रहे हो, आगे बढ़ने की कोशिश नहीं कर रहे हो, कुछ सीख नहीं रहे हो, लाइफ को इंप्रूव नहीं कर रहे हो, तो फिर लॉस रिकवरी से बाहर नहीं आ सकते। और इसी को बोलते हैं कि ये व्यक्ति लॉस रिकवरी नहीं कर सकते। लॉस रिकवरी करना इतना आसान होता भाई, अगर इतना आसान होता दोस्तों तो ये एक बात बताओ कि सब लोगों की लॉस रिकवरी ना हो जाती। लॉस रिकवरी गिने चुने लोगों की ही होती है, जो व्यक्ति पूरा अपने आप को एक नया जीवन दे देता है, जो नई डायरेक्शन में चलना स्टार्ट कर देता है, नए रास्ते खोजने लगता है, नई सीख लेता है, नए लोगों से सीखता है। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो में काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिला हो। तो नीचे कमेंट बॉक्स, नीचे कमेंट बॉक्स में फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक है, आप वहां पे ज्वाइन हो सकते हो और वहां पे लाइव प्रूफ के साथ हर चीज़ डिटेल्स में देख सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।